नमस्कार, आप देख रहे हैं news thirty one Uttarakhand. मैं हूं आपके साथ ऋतु बसंत। चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की सभी अहम खबरों के साथ।
रुद्रपुर शहर के सरकारी राशन विक्रेताओं ने अपर जिलाधिकारी जगदीश चंद्र कांडपाल को एक ज्ञापन सौंपा। दरअसल जिलाधिकारी ने कुछ समय पहले ये निर्देश दिया था कि राशन विक्रेताओं को किसी तरह से कोई परेशान न करे, उनकी झूठी शिकायतें ना करें। यदि कोई झूठी शिकायत पाई जाती है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। और इसी क्रम में राशन विक्रेताओं ने अपर जिलाधिकारी जगदीश चंद्र कांडपाल को ज्ञापन देते हुए कहा कि उनको लोग झूठी धमकियां देते हैं और उनका वीडियो बनाकर उनको परेशान करते हैं। ये मामला प्रशासन के संज्ञान में लाना बेहद जरूरी था। इसको लेकर उन्होंने अपनी टीम के साथ अपर जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया। अपर जिलाधिकारी जगदीश चंद्र कांडपाल ने बताया कि ज्ञापन में जो भी मांगे की गई हैं उसमें जितनी भी जायज मांगे होंगी उनको प्रशासन की ओर से माना जाएगा और यदि कोई उन पर अनाग्रह झूठा वीडियो बनाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसी क्रम में अपर जिलाधिकारी ने ये भी कहा है कि इस समय सभी राशन कार्डों को ऑनलाइन करने की प्रक्रिया चल रही है, जिसको लेकर अपर जिलाधिकारी ने सरकारी राशन विक्रेताओं से ये भी कहा है कि शीघ्र से शीघ्र ये काम भी सुनिश्चित किया जाए।
सर, हमारी कुछ समस्याएं हैं सस्ता गल्ला की, जिसमें कुछ लोग झूठी शिकायतें कर दे रहे हैं, जबकि हम कोविड नाइन्टीन में पूरे सहयोग और तन मन के साथ वितरण कर रहे हैं। उसके बावजूद कुछ लोग मनगढ़ंत शिकायत करते हैं, जिससे हमें परेशानियां हो रही हैं। कुछ हमारी कमीशन का सवाल है जो आज तक नहीं बढ़ाई गई है, हम काफ़ी समय से उसकी मांग कर रहे हैं। हमारे ए पी एल में उतनी कमीशन है कि उतना तो भाड़ा और किराया लग जाता है।
जो राशन डीलर्स हैं हमारे, उनकी एक एसोसिएशन है, उनकी तरफ से ज्ञापन दिया गया है। उनकी परेशानियां हैं कि उनको जो कमीशन मिल रहा है वो कम है, उस कमीशन को बढ़ोतरी की मांग करते हैं। दूसरा उनका ये कहना है कि इस दौर में कुछ लोग तथाकथित रूप से वीडियो बनाकर हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं, हमारी झूठी शिकायतें कर रहे हैं, उससे हमें दिक्कत हो रही है। तीसरा उनका कहना था कि जो ऑनलाइन और पंचिंग मशीन का है उसका यूज़ ना किया जाए, तो उसमें जो जेन्युइन बात होगी उनकी उसको यूँ माना जाएगा। जहाँ तक कमीशन का है, बढ़ाने का कमीशन का मामला शासन स्तर का है, तो उसको शासन को रिकमेंड करेंगे। दूसरा है कि फर्जी वीडियो बनाकर जो शिकायतें आ रही हैं तो उनके वीडियो बनाने मात्र से किसी पर कार्रवाई नहीं होती, उसकी जांच कराई जाती है, जांच में सत्यता पाए जाने पर ही कार्रवाई होती है, ये मैंने उनको आश्वस्त किया। और तीसरा जहाँ तक ऑनलाइन वाला है तो ऑनलाइन वाला तो एक बहुत महत्वपूर्ण महत्वाकांक्षी योजना है फर्जी राशन कार्डों को छटाई करके समाप्त करने की, तो इसलिए उनसे तो हम सहयोग चाहते हैं कि ऑनलाइन होने में उनको सहयोग किया जाए।
डीजल पेट्रोल के आसमान छूती कीमतों के कारण लगातार बढ़ रही कृषि लागत, किसानों के घाटे और कृषि कर्ज से नाराज कांग्रेस और किसानों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया। उन्होंने डीजल खरीदने में असमर्थ किसानों की बात को जनता के पास रखा, जनता के सामने रखा और एक ट्रक को रस्सी से बांधकर खींचा और सरकार को ये जताया कि डीजल वृद्धि से भारत की समस्त जनता को गंभीर परेशानियां और महंगाई का सामना करना पड़ रहा है। प्रदर्शनकारियों ने डीजल मूल्य वृद्धि को लेकर केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोलते हुए कहा कि भारत का आम नागरिक दुनिया में आज सबसे अधिक पेट्रोल डीजल पर टैक्स चुका रहा है। तेल पर लगने वाले टैक्स और वैट को देखें तो भारत में करीब उनहत्तर फीसदी लग रहा है। कोरोना काल में पेट्रोल इक्कीस दशमलव पाँच शून्य रुपये और डीजल की कीमत छब्बीस दशमलव चार छह रुपये प्रति लीटर महंगा हो चुका है। इससे साफ है कि सरकार द्वारा जनता को हर तरह से त्रस्त करने की पूरी तैयारी है। जहां एक ओर पूरा देश स्वास्थ्य और आर्थिक मोर्चे पर गंभीर चुनौतियों से जूझ रहा है, वहीं इस मुश्किल वक्त में मोदी सरकार पेट्रो उत्पादों के मूल्य और उस पर लगने वाले उत्पाद शुल्क को बार बार बढ़ाकर अपनी जेब भरते हुए आपदा में अवसर की कहावत को चरितार्थ कर रही है। देश की जनता में इस बढ़ोतरी के विरुद्ध भारी आक्रोश है। केंद्र की मोदी सरकार द्वारा देश के नागरिकों का शोषण हो रहा है और उनके द्वारा जनता की गाढ़ी कमाई को जबरन वसूल किया जा रहा है। और आज अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की कीमतों में भारी कमी के बावजूद लगातार मूल्य वृद्धि से ये बात साबित हो गई है कि मोदी सरकार भारत के भोले भाले नागरिकों की जेब में डाका डालकर उनको लूटने की कोशिश कर रही है। यदि पेट्रोल डीजल के दामों को कम नहीं किया गया तो केंद्र में बैठी भाजपा सरकार को उखाड़ने के लिए किसान सड़कों पर उतरेंगे और इस सरकार को उखाड़ फेंकेंगे।
ये लगातार जो केंद्र सरकार डीजल और पेट्रोल के रेट बढ़ाती जा रही है, जिसमें किसान बहुत परेशान है। जो किसान इस देश का अन्नदाता है और उसकी केंद्र सरकार अनदेखी कर रही है और फसलों के रेट कम हो गए हैं और डीजल के रेट बढ़ गए हैं, जिसमें पूरी तरह से मोदी सरकार चौपट हो गई है। और मोदी सरकार को चेतावनी देना चाहते हैं कि अगर आप लोगों ने डीजल के रेट कम नहीं किए तो पूरा किसान सड़कों पर उतरेगा और आप तुम्हारी सरकार को उखाड़ फेंकेगा।
लोग हैं, डीजल का रेट बारह रुपये बढ़ गया कोरोना काल के अंतर्गत। जब पूरे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमतों का जो है कम हो रहा है, क्रूड ऑयल कम हो रहा है, तो ऐसे में डीजल का रेट क्यों बढ़ाया जा रहा है? डीजल का ये रेट बढ़ाने से हम किसानों की कृषि की लागत बढ़ जाती है, हम किसानों का जो कर्ज है वो बढ़ जाता है, क्योंकि कृषि में लगातार पहले ही घाटे का सौदा है, अब कृषि और घाटे का सौदा हो गई। हम कहना चाहते हैं कि जब हमारा न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं बढ़ा तो डीजल का रेट बढ़ के जब कॉस्ट बढ़ जाएगी तो हमारा घाटा नहीं बढ़ेगा क्या? अरे मैं तो इस जो है सरकार को, केंद्र सरकार को कहना चाहता हूँ कि वह किसानों के हित में कार्य करते हुए डीजल का रेट कम करे। अगर वो डीजल का रेट नहीं कम करेगी तो पूरे देश का किसान बहुत ज़्यादा तकलीफ में आएगा, और यदि किसान तकलीफ में आएगा, किसान में आक्रोश पैदा होगा, और यदि एक किसान के अंदर आक्रोश पैदा हो गया तो बड़ी से बड़ी सत्ता उखड़ गई।
चीन से जारी तनाव के बीच पिथौरागढ़ पुलिस ने गूंजी में सीजनल थाने को शुरू कर दिया है। बीते सालों तक व्यापार और मानसरोवर यात्रा को देखते हुए थाने को चार महीने के लिए चालू रखा जाता था, लेकिन इस बार सीमा पर जारी विवाद को देखते हुए बॉर्डर इलाके में पुलिस को भी एक्टिव मोड में रखा गया है। यही नहीं, एस पी ने भी चीन बॉर्डर लिपुलेख तक का दौरा कर हालात का जायजा लिया।
ग्रीष्मकालीन थाना गूंजी उसको खोल दिया गया है, वहाँ पे फोर्स जो है तैनात हो चुकी है तथा उसमें बाकी सारा जो सेटअप है वो भी इस्टेब्लिश कर दिया गया है। मेरे द्वारा भी गूंजी और जो उच्च हिमालयी क्षेत्र हैं उन सभी का भ्रमण किया गया, वहाँ पे लोगों के साथ में बातचीत की गई, जो भी उनकी समस्याएं हैं उनसे भी रूबरू हो, होके आए हम।
गंगोलीहाट के अग्रोन गांव के ग्रामीणों ने सड़क की मांग को लेकर पी डब्ल्यू डी बेरीनाग डिवीजन के अधिशासी अभियंता से मुलाकात की। इस दौरान ग्रामीणों ने कहा कि सड़क से उनके गांव तक पहुंचने में काफी चढ़ाई चढ़नी पड़ती है, जिसके चलते गांव के बुजुर्गों और मरीजों को सबसे अधिक परेशानी का सामना करना पड़ता है। साथ ही गांव से पलायन भी बढ़ा है। ग्रामीणों ने चिटगल बैंड से तीन किलोमीटर के लिंक रोड बनाने की मांग की है, जो कि गांव के बीचों बीच होते हुए पोखरी मोटर मार्ग से मिल जाएगी। इस लिंक मार्ग के बनने से जहां ग्रामीणों को राहत मिलेगी, वहीं युवा अपने गांव में रहकर रोजगार के लिए प्रेरित होंगे, जिससे पलायन भी रुकेगा। वहीं लोनिवि की अधिशासी अभियंता ने सड़क के लिए उचित कार्रवाई करने का भरोसा दिया है।
ये लिंक रोड है चिटगल इंटर कॉलेज से गांव तक। इसके लिए ये, क्योंकि हमारे गांव में बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं जिनको जिनको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आए दिन गांव में जनसंख्या इसी रोड के कारण कम हो रही है, पलायन होते रह रहा है।
गंगोलीहाट तहसील से लोग आए हैं और इनका ये एप्लीकेशन लेके आए हैं चिटगल बेंड से अगरोण गांव तक लिंक सड़क लंबाई तीन किलोमीटर हेतु नवनिर्माण के कार्य के लिए। तो इनका एक एप्लीकेशन आया है हमारे पास, गांव के कई प्रतिनिधि लोग आए हुए हैं और हम इसमें एस्टीमेट बना के आगे की कार्रवाई के लिए इसको भेजेंगे।
आज की अहम खबरों में बस इतना ही। कल फिर मिलते हैं इसी समय कुछ और नई खबरों के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news thirty one Uttarakhand. नमस्कार।